खबर यह भी है कि पेंशन बढ़ाने की मांग पर मोदी सरकार विचार करने के लिए तैयार हो गई है। तो करीब 78 लाख पेंशनधारियों को न्यूनतम मासिक पेंशन साढ़े सात हजार रुपए हो जाएगी। दरअसल लंबे समय से पेंशन धारक और संगठन न्यूनतम पेंशन को बढ़ाकर साढ़े सात हजार रुपए महीना करने की मांग कर रहे हैं, जिसमें महँगाई भत्ता और पेंशन भोगी के जीवन साथी के लिए मुफ्त सुविधाएँ भी शामिल हैं।
जी हाँ, पेंशन धारकों, आप सभी ने बिल्कुल ही सही सुना। आपकी ईपीएस पेंशन को लेकर अभी अभी की बहुत बड़ी गुड न्यूज़ जारी। पूरे देश में ईपीएस की पेंशन की बढ़ोतरी लागू। ईपीएस पेंशन धारकों का इंतजार हुआ खत्म। पेंशन की बढ़ोतरी पर हुआ आखिरी निर्णय और आपकी पेंशन की बढ़ोतरी तय हो चुकी है। तो यहाँ पर आपको बता दें कि कितनी आपको पेंशन मिलेगी और नया लिस्ट जारी हुआ है जिसके अनुसार आपको पेंशन धारकों को किनको कितनी पेंशन मिलेगी। तो आज के इस वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे। दस बजे की सीबीटी की बैठक से हुआ बहुत बड़ा चौंकाने वाला फैसला। ईपीएस के अठहत्तर लाख पेंशन धारकों का पेंशन की बढ़ोतरी का इंतजार हुआ खत्म। साथ ही पेंशन धारकों के पेंशन के प्रस्ताव को लेकर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने भी बहुत बड़ा ऐलान किया है, उसके बारे में बात करेंगे। और एनएससी के अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत ने आपकी पेंशन ईपीएस को लेकर क्या नया ऐलान किया है और सीबीटी की बैठक से पेंशन को लेकर क्या फैसला हुआ है और केंद्र की मोदी सरकार ने और वित्त मंत्रालय ने आपकी पेंशन ईपीएस को लेकर क्या नया ऐलान किया है। तो आज इसी वीडियो में इन तमाम महत्वपूर्ण अपडेटों को जानेंगे जो ईपीएस पेंशन से जुड़े हुए हैं और इसका असर आपकी पेंशन पर क्या होगा और किन को कितनी पेंशन मिलेगी और साथ में कौन-कौन से नए नियम शर्तें मिलेगी। तो आज के इस वीडियो को आप अंत तक पूरा ध्यान से देखते रहिएगा। अगर आप एक ईपीएस के पेंशन धारक है तो ये जानकारी आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली, तो वीडियो अंत तक देखते रहिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबा देना है ताकि आपको आने वाली इस प्रकार की नई ईपीएस पेंशन से जुड़ी होगी ताजा अपडेट वो सबसे पहले मिलेगी। तो चलिए जानते हैं सारी जानकारी को विस्तार से, तो वीडियो ध्यान से आप देखते रहिएगा। तो यहाँ पर आपकी ईपीएस पेंशन की बात करें तो सात हज़ार पाँच सौ प्लस डीए की पेंशन को लेकर जानकारी सामने आ रही है। साथ में आपकी वेतन लिमिट से जुड़ी जानकारी उनको जानेंगे। तो चार नई कौन कौन सी घोषणा की है जिसके अनुसार आपको साथ में डीए मिलेगा, मेडिकल लाभ मिलेगा और नए नियम कौन कौन से शर्तें होगी, गाइडलाइन क्या होगी। तो एक बार सभी पेंशनधारक के वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर केंद्र सरकार ने दो बड़े फैसले किए हैं। तो ये जानकारी अभी अभी दस मिनट पहले की सामने आ रही है। सभी राज्यों में आदेश जारी, पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर हुआ बहुत बड़ा महत्वपूर्ण फैसला। EPS 95 पेंशन धारक है उनके लिए एनएसए के अध्यक्ष कमांडर अशोक रावत ने पेंशन ईपीएस से जुड़ा बहुत बड़ा ऐलान किया है और केंद्र की मोदी सरकार ने और वित्त मंत्रालय ने आपकी पेंशन ईपीएस को लेकर क्या बड़ा फैसला किया है। तो यहाँ पर जानकारी इस तरह के सामने आ रही है कि केंद्र सरकार ने पेंशन की बढ़ोतरी को लेकर आदेश जारी कर दिया और पेंशन की बढ़ोतरी के फैसले पर मोहर लग चुकी है। तो यहाँ पर आप ये भी सोच रहे होंगे तो आखिर पेंशन बढ़ी कितनी है, नौ हजार रुपये की पेंशन के ऊपर मोहर लगी है या फिर सात हजार पाँच सौ रुपये की पेंशन के यानी कि मांग पर पेंशन धारकों की जो मांग की जा रही है उसको लेकर मोहर लगी है। तो आखिर पेंशन धारक उनको मिलेगी कितनी पेंशन और साथ में कौन कौन सी अन्य सुविधा मिलेगी, मेडिकल का लाभ है, हायर पेंशन है, तो आपको कितनी पेंशन मिलेगी आपकी कितनी एज के आधार पर।
तो यहाँ पर सबसे पहले अपडेट को जानते हैं। तो यहाँ पर ईपीएस Pension को लेकर पाँच बजे की सीबीटी की मीटिंग से बहुत बड़ी जानकारी बताई जा रही है कि कल शाम पाँच बजे सीबीटी की मीटिंग हुई Pension ईपीएस को लेकर, उसमें बहुत बड़ा फैसला हुआ है। और Pension की बढ़ोतरी को लेकर कमांडर अशोक राउत ने कहा कि जल्द बहुत बड़ा Pension धारकों को तोहफा मिलेगा। और उन्होंने बयान में कहा कि जो एक हज़ार रुपये की Pension धारकों को Pension मिलती है उसे एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके नौ हज़ार रुपये किया जाना चाहिए ताकि बुजुर्ग लोग हैं Pension धारक उनको बेहतर Pension मिले। और इसी फैसले को लेकर सीबीटी ने भी बहुत बड़ा फैसला किया कि सीबीटी ने भी नौ हज़ार रुपये की Pension को लेकर चर्चा की है। साथ ही कमांडर अशोक राउत ने आगे कहा कि मैं इस फैसले को लेकर बहुत ही खुश हूँ। सरकार से लगातार Pension धारक है, एनएससी की टीम है, रिटायर्ड कर्मचारी, उनकी यही मांग बनी हुई कि उनको एक बेहतर Pension के लिए सरकार है जो कदम उठाए और उनका फायदा Pension धारक उनको मिले। इसी को लेकर संघर्ष था और कल शाम पाँच बजे की सीबीटी की मीटिंग से Pension धारक है उनके लिए बहुत बड़ा जानकारी सामने आ चुका है कि बहुत बड़ा आपको तोहफा मिला है। Pension धारकों की उम्मीद एक बार फिर से बढ़ चुकी है। अब जल्द सभी Pension धारक है उनके खाते में Pension आने लगेगी। Pension पर केंद्र सरकार का बड़ा बयान भी जारी हुआ कि सभी Pension धारक ईपीएस के उनको मिनिमम Pension एक हज़ार रुपये की जगह नौ हज़ार रुपये मिलेगी और सीबीटी की मीटिंग में ये बहुत बड़ा फैसला लिया गया है। तो यहाँ पर फैसले के बारे में बात करें, केंद्र सरकार ने आदेश जारी किया, मोहर लगी, ऐसी जानकारी मिली है। तो यहाँ पर आप जानते हैं कि इस अपडेट की आखिर जो बताई गई जानकारी उसकी पूरी सच्चाई क्या होने वाली है। सभी को Pension अब सात हज़ार पाँच सौ रुपये मिलेगी या फिर नौ हज़ार रुपये की Pension के साथ में डीए और मेडिकल का लाभ मिलेगा। तो आपको बता दें कि यह जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार मिली, इसकी कोई आधिकारिक घोषणा सरकार ने और EPFO ने और सुप्रीम कोर्ट ने नहीं जारी किए हैं। तो यह जानकारी जो आ रही है मीडिया रिपोर्ट के अनुसार है, जैसे इसकी आधिकारिक घोषणा की जाएगी तो यहाँ पर आपको चैनल पर सबसे पहले अपडेट मिलेगी। तो चलिए आगे एक और अपडेट आपकी Pension ईपीएस से जुड़ा बताया जा रहा है, जिसमें कि आपकी वेतन लिमिट और मिनिमम Pension की बढ़ोतरी को लेकर जानकारी मिली है। तो यहाँ पर बात करें कर्मचारियों की Pension की, तो लंबे समय से बढ़ोतरी की मांग पिछले काफी लंबे समय से सात आठ साल से बनी आ रही है। तो Pension की राशि बढ़ाने को लेकर संसद की स्थायी समिति ने Pension धारकों की Pension के बारे में सुझाव दिया है। बताया यह भी जा रहा है कि जो Pension धारक है उनकी Pension की राशि बढ़ाने का फैसला संसद की समिति अपनी सिफारिशों के आधार पर ले सकती है और Pension धारक उनको बहुत बड़ा तोहफा देने की तैयारी है। तो इसी संबंध में संसद की स्थायी समिति ने Pension की बढ़ोतरी के बारे में एक और सुझाव भी दिया है, जिसके बारे में बात करें न्यूनतम Pension की राशि को एक हज़ार रुपये से बढ़ा करके तीन हज़ार रुपये किया जाना चाहिए, इस तरह का सुझाव दिया है। लेकिन Pension धारक कर्मचारी संगठन उन्होंने इस सुझाव को मंजूर नहीं किया है। उन्होंने कहा कि कम से कम एक हज़ार रुपये की Pension मिलती है उसे बढ़ा करके नौ हज़ार रुपये प्रति माह किया जाना चाहिए। यानी कि Pension धारकों ने एक हज़ार रुपये की Pension को नौ हज़ार रुपये करने को लेकर मांग की है। और इन लोगों का कहना है कि ऐसा तभी होगा जब EPS 95 Pension से जुड़े जो लोग हैं Pension धारक है उनको तभी अच्छे तरीके से सही मायने में फायदा मिलेगा। तो इसके अलावा यह भी सुझाव दिया गया है कि जो कर्मचारी रिटायर्ड होने के कंगार पर हैं या फिर रिटायर्ड हो चुका है तो उसकी Pension की वर्तमान में गणना की जा रही है उसे अंतिम माह पर दिए गए सैलरी के आधार पर की जाती है। यानी कि जो कर्मचारी रिटायर्ड होने के कंगार पर है, जैसा कि वो पचास हज़ार रुपये की वेतन लिमिट से रिटायर्ड होता है या फिर बीस हज़ार रुपये की लिमिट से रिटायर्ड होता है, तो वर्तमान में बात करें पंद्रह हज़ार रुपये की लिमिट होने की वजह से अगर आप चाहे तो योगदान भी नहीं कर सकते हैं। आपका चाहे मूल वेतन पचास हज़ार रुपये भी क्यों ना हो, लेकिन गणना सिर्फ अगर आप ईपीएस Pension के तहत Pension लेना चाहते हैं तो आपकी पंद्रह हज़ार रुपये ही मानी जाएगी।
तो यहाँ पर आपकी वेतन लिमिट को लेकर भी साथ में जानकारी आ रही है कुछ दिनों से कि आपका वेतन लिमिट बढ़ा करके इक्कीस हज़ार रुपये किया जाएगा और साथ में आपको ये अन्य लाभ मिलेंगे। तो यहाँ पर वेतन लिमिट की बढ़ोतरी को लेकर भी पेंशन धारक उनको बहुत रात भरा कदम कहे तो उनके लिए होने वाला है। तो अभी इसकी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। तो जानकारी मीडिया रिपोर्ट के अनुसार ईपीएस Pension को लेकर इस तरह की जानकारी आ रही है कि सभी पेंशन धारक उनकी Pension की बढ़ोतरी को लेकर जल्द फैसला होने वाला है। तो यहाँ पर अब बता दें कि आगे और भी जानकारी आ रही है कि अगर आप ईपीएस Pension लेना चाहते हैं, अगर पेंशन धारक हैं आप तो, तो ठीक है, अगर आप नए पेंशन धारक इसमें ईपीएफ में जुड़ना चाहते हैं और EPS Pension लेना चाहते हैं तो कौन कौन से नियम शर्तें होगी उनको आपको पूरा करना पड़ेगा, उसके बाद आपको Pension मिलेगी। कुछ ज़रूरी शर्तें भी होती हैं, उनको आपको पता भी होना चाहिए ताकि आपको आगे कहीं भी कंफ्यूज यानी कि कहे तो कंफ्यूज ना हो, आपको कंफ्यूजन पैदा ना हो आगे। तो यहाँ पर आज के इस वीडियो में कुछ नियम और शर्तें होती है EPS Pension के लिए, उनको जानेंगे। तो आप भी अगर ऐसे शर्तों के बारे में जानते हैं, अगर आप नहीं जानते हैं तो वीडियो अंत तक देखते रहिएगा। जरूरी बात है जो कि आपकी Pension ईपीएस से जुड़ी उनको जानेंगे। तो पीएफ कर्मचारियों के लिए शुरुआती की बात करें तो वर्तमान में उनको वर्तमान में पंद्रह हज़ार रुपये के हिसाब से ही उनको Pension और गणना की जाती है। उनको दस साल की नौकरी करना अनिवार्य होती है, उसके बाद Pension उनको मिलती है। पीएफ कर्मचारी उनके लिए ईपीएस योजना शुरू की गई है जो कि उनको बाद में रिटायरमेंट के बाद Pension मिलती है, जिसका फायदा आराम से आपको मिलता है। लेकिन यहाँ पर वर्तमान में बात करें जो महंगाई के दौर में एक हज़ार रुपये की Pension कम है और उससे बढ़ाना चाहिए, ये मांग पेंशनदार कर रहे हैं। तो पंद्रह हज़ार रुपये का वेतन लिमिट है उसे खत्म करके अभी इक्कीस या पच्चीस हज़ार रुपये का नया वेतन लिमिट भी लागू किया जा सकता है। इसी के साथ में कर्मचारियों का जो पंद्रह हज़ार रुपये का वेतन लिमिट से ज़्यादा है तो उन कर्मचारियों को भी इसमें फायदा मिलेगा। अगर इस सैलरी लिमिट को यानी कि घटा दिया जाए या फिर बढ़ा दिया जाए ताकि नए कर्मचारी पेंशनधारक वो भी जुड़े। तो इस स्कीम के अनुसार अट्ठावन साल की उम्र के बाद ही Pension पाने के हकदार आप माने जाएंगे। इसके अलावा Pension का फायदा नहीं मिल सकेगा। Pension लेने के लिए कर्मचारी को कम से कम दस साल की नौकरी करना अनिवार्य होता है, उसके बाद ही आपको Pension मिलती है। तो कम से कम दस साल तक की नौकरी होना जरूरी है। इसी के साथ ही बात करें नौकरी की समय सीमा की तो दस साल कम से कम आपकी नौकरी की समय सीमा होनी चाहिए। ईपीएस योजना के तहत कर्मचारियों को पचास साल की आयु के बाद आराम से Pension लाभ मिलता है। लेकिन जो अब वर्तमान में पेंशन धारक है उनको एक हज़ार रुपये की Pension ही मिनिमम मिलती है। तो उनकी मांग है कि सरकार एक हज़ार रुपये की Pension की बढ़ाए राशि ताकि बुजुर्ग लोग उनको एक बेहतर Pension मिले। तो बेहतर Pension की पेंशन धारकों की मांग अभी जारी है। तो Pension लेने पर Pension की राशि आपको घटी हुई मिलेगी। अगर आप पचास साल की आयु से Pension लेना शुरू करते हैं तो आपको घटी हुई Pension मिलेगी और अट्ठावन साल से बाद या फिर साठ साल से बाद आप Pension लेना चाहते हैं तो आपको दो परसेंट या फिर चार परसेंट की सालाना दर से अधिक Pension मिलेगी और बेहतर विकल्प आपको मिलेगा Pension का। तो कैलकुलेशन क्या होने वाला है, इसके लिए आपका दस साल का नौकरी होना जरूरी है, अट्ठावन साल की आपकी एज जरूरी है, साठ महीने का औसत पिछले देखा जाता है, उस सेवा के साल के अनुसार आपको Pension मिलती है। तो ईपीएस योजना निजी क्षेत्र के कर्मचारी उनके लिए अब बेहतर साबित होने वाली, उनके लिए यहाँ पर सरकार वेतन लिमिट और मिनिमम Pension की बढ़ोतरी को लेकर तैयारी करी है। जल्द उन सभी को बहुत बड़ा इनकी तोहफा मिलेगा और इस तोहफे को लेकर पेंशन धारक भी इंतजार में है। तो इस तरह की फिलहाल आज के लिए आज दिन भर की आपके लिए ताज़ा जानकारी होने वाली है। नई ताज़ा जानकारी और नई अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दे, बेल आइकन दबा दे, नई और भी ताज़ा अपडेट आपको देखने को मिलती रहे।